सो, इस वाले वीडियो के अंदर मैं आपको एक ऐसा एप्लीकेशन बताऊंगा जिसको यूज़ करके ना मतलब आप जो है कुछ तीन टाइप के कंट्रोल सेंटर या फिर नोटिफिकेशन पैनल आपके फ़ोन के ऊपर यूज़ कर सकते हो। मतलब एक एक ही एप्लीकेशन होगा टाइप के जो है कंट्रोल सेंटर ऑलरेडी आपको इनबिल्ट देखने को मिल जाएगा। एंड कौन सा एप्लीकेशन है, कैसे वो काम करते हैं आपके फ़ोन के अंदर, सारा सब कुछ इसी वीडियो के अंदर बताऊंगा, तो वीडियो के अंदर देखते हैं ना। तो चलो मैं स्टार्ट करता हूँ वीडियो को। तो सबसे पहली बात, जो एप्लीकेशन है आपको प्ले स्टोर से कर लेना है, जिसका नाम आप यहाँ पर देख सकते हो, तो इसको डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करने के बाद फर्स्ट टाइम जैसे ही ओपन करेंगे, दो से तीन ये परमिशन मांगेगा, लाइक यहाँ पर जो है ऑटो स्टार्ट का, डिस्प्ले ओवर द ऐप्स का एंड नोटिफिकेशन का। तो ये तीन चार परमिशन इसको अच्छे से दे देना। अगर आप परमिशन वगैरह अच्छे से नहीं देंगे तो ये एप्लीकेशन ढंग से आपके फ़ोन के ऊपर काम नहीं करेगा, ठीक है। तो सारा परमिशन अच्छे से देने के बाद पहले जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, फिर इसके फर्स्ट विंडो के अंदर आएंगे तो देखेंगे कि भाई यहाँ पर जो आपके फ़ोन के ऊपर ऑलरेडी एक iOS का नोटिफिकेशन पैनल लग चुका है। जैसे ही सारा परमिशन अच्छे से कंप्लीट हो जाता है तो ऑटोमेटिकली नोटिफिकेशन पैनल यहाँ पर लग जाएगा। तो एक तो आपके ऊपर iOS वाला नोटिफिकेशन पैनल मिल गया, बट अगर आपको इसको चेंज करना है तो चेंज करने के लिए आपको कोई दूसरा एप्लीकेशन यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। आपको इसी एप्लीकेशन के अंदर ऐसे राइट को स्वाइप करने हैं तो दूसरे टाइप के यहाँ पर नोटिफिकेशन पैनल लग जाएगा, लाइक एम आई वाई इलेवन का फिर ट्वेल्व का आप बोल सकते हो। उसके बाद अगर आपको जो यहाँ पर एम आई वाई थर्टीन फोर्टीन जैसा नोटिफिकेशन पैनल यहाँ पर यूज़ करना है तो उसके लिए सेम काम है, आपको ऐसे लेफ्ट को स्वाइप करना पड़ेगा तो एम आई वाई फोर्टीन जैसा नोटिफिकेशन पैनल आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो मतलब एप्लीकेशन का जो कॉन्सेप्ट है बहुत ज़्यादा बढ़िया है। मतलब हम क्या करते हैं भाई, अलग-अलग टाइप के नोटिफिकेशन पैनल यूज़ करने के लिए भाई अलग-अलग एप्लीकेशन यूज़ करते हैं, बट यहाँ पर ऐसा नहीं है। iOS वाला यूज़ करने तो इसी एप्लीकेशन के अंदर हो जाएगा, एम आई वाई वाला यूज़ करने तो इसी एप्लीकेशन के थ्रू हो जाएगा। तो बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट के साथ ये एप्लीकेशन रेडी किया गया है। बाकी एप्लीकेशन हर एक एंड्रॉयड फ़ोन के ऊपर बहुत अच्छे से काम करते हैं। एंड इतना ही नहीं, यहाँ पर आपको छोटे मोटे कस्टमाइजेशन के ऑप्शन मिल जाते हैं। लाइक अगर आपको आइकन्स के डिज़ाइन थोड़े चेंज करने हैं नोटिफिकेशन पैनल के, कुछ का बबल शेप रखना है, राउंड शेप, स्क्वायर शेप, ठीक है, तो आप यहाँ पर कर सकते हो। यहाँ पर शेप का भी इन्होंने ऑप्शन दे दिया है, उसको अच्छे से यहाँ पर आप कस्टमाइज़ भी कर सकते हो, जो बहुत बढ़िया तरीके से यहाँ पर काम करते हैं, ठीक है। बाकी एप्लीकेशन का लिंक हो सकता है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। एंड और कुछ वीडियो के अंदर कहने का नहीं, वीडियो खत्म करते हैं। पसंद तो लाइक शेयर चैनल पर कर सकते हो। मिलता हूँ नेक्स्ट।